हे गाइस, मेरा नाम तन्मय और आप देख रहे हैं टेक यूनिक। तो गाइस आज जो है मैंने एक नया ट्राइपॉड बाई करा है और इस ट्राइपॉड को अनबॉक्सिंग करने से पहले मैं कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। मेरी अपनी ट्राइपॉड की कहानियाँ बताना चाहूँगा, कैसे मैं इस ट्राइपॉड तक आज पहुँचा हूँ। और मेरा सबसे पहला ट्राइपॉड जो है यहाँ पे फोट्रॉन का 450 था, जो कि मुझे गिफ्ट में दिया गया था जब मैंने यूट्यूब एकदम ही इनिशियली स्टार्ट करा था, जो कि मेरे एक काफ़ी ज़्यादा बेस्ट फ्रेंड ने मुझे जो है गिफ्ट करा था, दिव्येंदु ने। दिव्येंदु भाई अगर तू ये वीडियो देख रहा है, थैंक यू सो मच यार उसको गिफ्ट करने के लिए। और अगर तूने वो गिफ्ट नहीं करा होता तो शायद आज मैं ये यहाँ तक, जहाँ तक भी हमारी एक बड़ी सी फैमिली बनी है 8000 Subscribers की, वहाँ तक नहीं पहुँच पाता। और वो ट्राइपॉड मैंने जो है बाई करने से पहले काफ़ी सारे वीडियोस पहले बना दिए थे, 4-5 वीडियोस मैंने बना दिए थे यूट्यूब पे। और वो सारे वीडियोस मैंने कभी कभार जो है सेल्फी वगैरह, सेल्फी स्टिक वगैरह को जो है पैर पे पकड़ कर बनाए थे, कभी बुक वुक को एक साथ ऊपर ऊपर रख के फिर उस पर जो है फ़ोन को टिका करके कैसे कैसे वीडियोस बनाए थे। तो वो सब तो यार कर ही लिया था। और उसके बाद जो है ट्राइपॉड जैसे ही मुझे गिफ्ट करा था तो उसके बाद जो है मैंने ट्राइपॉड से बनाना स्टार्ट किया। फ़ोन में ही बनाता था, फिर ट्राइपॉड पे फ़ोन लगा करके अपन बनाते थे वीडियोस। फिर यूट्यूब पे ऐसे ही करके हमने फ़ोन से फिर डीएसएलआर पे आ गए धीरे धीरे, क्योंकि सब पैसा वैसा जमा करके हम लोगों ने जो है डीएसएलआर ले लिया। फिर उसके बाद जो है डीएसएलआर लेने के बाद जो है मेरा वो जो ट्राइपॉड था फोट्रॉन का 450 जो यार गिफ्ट में मिला था, तो वो जो है एक दिन आ, पिछले साल टू आ, पिछले साल भी नहीं, टू ट्वेंटी नाइनटीन में जो है वो ट्राइपॉड टूट गया। आ, हमारे जो मॉडल हैं या फिर मैं कहूँ मेरे और एक बेस्ट फ्रेंड अंकुर जो है, उनके हाथ से गलती से टूट गया वो ट्राइपॉड। और काफ़ी ज़्यादा अफसोस हुआ था और काफ़ी ज़्यादा दुख भी हुआ था, क्योंकि उस ट्राइपॉड में काफ़ी सारी यादें जुड़ी हुई थी। बट ठीक है यार, चलो गलती से टूट गया था और काफ़ी ज़्यादा पुराना भी हो गया था। बट उसके बाद जो है मैंने कभी भी ट्राइपॉड बाई नहीं करा। एज सच कोई कैमरा का जो स्पेशल ट्राइपॉड होता है जो हम यहाँ पे एज अ यूट्यूबर यूज़ करते हैं वीडियो के लिए और फोटोग्राफी करने के लिए जो ट्राइपॉड यूज़ होता है, जिसको एक्चुअल कैमरा ट्राइपॉड बोलते हैं, वो मैंने कभी बाई नहीं करा। उसके बाद मैंने बाई करा था ये वाला ट्राइपॉड, ये आप देख सकते हैं। ये है एक माइक स्टैंड, जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो ऊपर वाला पार्ट है ये यहाँ पे नहीं होता है माइक स्टैंड पे, इसको मैंने जुगाड़ करा हुआ है। ये माइक स्टैंड को मैं as a camera tripod use करा करता था। ये जो ये एक माइक स्टैंड है तो इसमें जो है कैमरा टिकता नहीं था, क्योंकि कैमरा का वेट जो है वो ज़्यादा होता है एज़ कंपेयर टू माइक्स। तो फिर भी मैंने यहाँ पे इसको करीबन 1.5 ईयर्स तक यूज़ करा और अभी भी इसको यूज़ करता हूँ मैं। बट अभी जो है इसको ज़्यादा यूज़ नहीं करता। बट अभी जो है मैंने पिछले साल ही जब मैंने कैमरा बाई किया था उसके साथ मैंने जो है एक व्लॉगिंग ट्राइपॉड बाई करा था, जो आप देखते हैं यहाँ पे जो बड़े बड़े व्लॉगर जो यूज़ करते हैं वो गोरिल्ला प्रॉड वाले ट्राइपॉड्स, वो मैंने यहाँ पे बाई करे। बट ये थोड़ा सा मेरा सस्ता वाला है। एक बार मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूँ। अभी जो है कैमरा कुछ इस प्रकार से सेटअप करा हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये जो है व्लॉगिंग ट्राइपॉड है और उसके ऊपर कैमरा रखा हुआ है और ये अभी शूट हो रहा है। तो इस प्रकार से जो है शूट होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टूल रखा हुआ है, उसके ऊपर ट्राइपॉड रखा हुआ है, फिर कैमरा यहाँ पे जुड़ा हुआ है। तो यार ये वाला जो जुगाड़ है ये यहाँ पर करके हम अभी शूट करते हैं। बट यार ये वाला जो जुगाड़ है ये धीरे धीरे जो है ये ट्राइपॉड भी ख़राब हो गया। जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो इसकी एक टांग है ये यहाँ पे टेढ़ी हो गई है, टूटने को आ गई है। तो ऑलमोस्ट जो है मेरा यहाँ पे एक मन था कि एक ट्राइपॉड ख़रीदा जाए, फाइनली एक परफेक्ट ट्राइपॉड ख़रीदा जाए जो कि एक एक्चुअल में कैमरा ट्राइपॉड होता है। तो मैंने आज बाई कर लिया है इसे। नाम है KODAK T211 tripod और ये जो है कोडैक एक बहुत ही पुरानी ब्रांड है जिन्होंने पहले रील से शुरू किया था, फिर कैमरा पे आ गए, फिर कैमरा से फिर उन्होंने जो है ट्राइपॉड वगैरह बनाना भी आजकल स्टार्ट कर दिया है और भी काफ़ी सारे एक्सेसरीज उनके आते हैं आजकल। तो ये जो है एक ट्राइपॉड है कोडैक की तरफ से। जल्दी से इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। अनबॉक्स करने से पहले यार मैं सबसे पहले तो कहना चाहूँगा कि थैंक यू सो मच यार 8000 सब्सक्राइबर्स करने के लिए। थैंक यू सो मच इस सपोर्ट में, इस जर्नी में जितने भी लोग मेरे साथ यहाँ पे आए हैं। और ये जो मैं आपको व्यू दिखा रहा हूँ इसको दिखाने का भी एक कारण है। यहाँ पे आप जो है वीडियोस में सिर्फ इतना यहाँ पे पार्ट देखते हैं, इतना सा पार्ट देखते हैं आप यहाँ पे वीडियो में, जो कि मैं यहाँ पे जूम करके रखता हूँ अपने कैमरा को। बाकी पार्ट यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता है। कुछ इस प्रकार से यहाँ पे जुगाड़ करके जो है ब्लैक बैकग्राउंड लगता है, उसके बाद यहाँ पे जो है लाइट्स वगैरह आ जाती हैं। तो ऐसे कुछ देखने में लगता है सब कुछ चीज़ें यहाँ पे जुगाड़ पे चल रही हैं। और ये Phone जो है एक ऊपर एक ट्राइपॉड पे रखा हुआ है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे जुगाड़ करी हो रही थी सिर्फ आप लोगों के लिए, आ, सिर्फ आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों को जो है अच्छा वीडियोज़ मिले। तो ये आप देख सकते हैं गाइज, ये है बिल, मुझे पड़ा था सोलह सौ नब्बे रुपये का और काफ़ी बढ़िया ट्राइपॉड है। मुझे जो है अच्छा लगा है ये ट्राइपॉड। जल्दी से निकालते हैं। हालांकि यार काफ़ी ज़्यादा महंगा ट्राइपॉड तो नहीं है, क्योंकि यार इससे भी प्रोफेशनल ट्राइपॉड्स यहाँ पे आते हैं और फ्लूइड हेड के साथ आते हैं। बट मुझे जो है ये वाला ट्राइपॉड सही लग रहा था और मेरा इतना ज़्यादा यूज़ भी नहीं है। आ, जितना जितना जो है हमको यहाँ पे करना रहता है वो सारी चीज़ें यहाँ पे हो जाएंगी इस ट्राइपॉड से। इसको खोल लेते हैं। यहाँ पे पैकेजिंग काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे लिखा हुआ है कुछ चीज़ें मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। वन पॉइंट वन ज़ीरो के जीज़ का है, सपोर्ट फाइव के जीज़ तक का यहाँ पे कर सकता है आपके कैमरा को। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्राइपॉड का फ़ोटो दिया हुआ है, टी टू वन वन यहाँ पे जो है इसका मॉडल नंबर है। थ्री वेज मूवमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। हाइट रेंज यहाँ पे आप देख सकते हैं वन फिफ्टी एट सेंटीमीटर से लेके वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर तक का है। थ्री सेक्शन सपोर्ट है और यहाँ पे एंटी स्लिप रबर बेस दिया गया है।
आ गया है ट्राइपॉड। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है आपको कोडैक का यहाँ पे एक लोगो देखने को मिलता है, रबराइज्ड लोगो है। इसको निकालते हैं, यहाँ पे रखते हैं टेबल पे। यहाँ पे आपको जो है एक हैंडल भी देखने को मिल रहा है, जो कि यार यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है मुझे, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी की लग रही है। इसको जल्दी से जो है यहाँ पे खोल लेते हैं। साहब क्या पैकेजिंग है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक मोबाइल होल्डर दिया गया है। तो टोटल मेरे पास अभी तीन मोबाइल होल्डर्स हो गए हैं। बाकी इसको रखते हैं साइड में और ये निकल गया अपना ट्राइपॉड। काफ़ी बढ़िया पैकेजिंग और काफ़ी सही लग रहा है मुझे ये ट्राइपॉड। इसको खड़े करते हैं टेबल पे एक बार। ओके, बिल्ड क्वालिटी तो यार बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रही है मुझे। यहाँ पे आपको लॉक देखने को मिलता है, जहाँ पे आप जो है इसको लॉक कर सकते हैं। इस जगह से आप इसे लॉक कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, इसको ऐसा लॉक करने के बाद आप यहाँ पे इसको नहीं हिला पाएंगे। ये देखिए, ये हो गया लॉक। अभी जो है आप इसे नहीं हिला पाएंगे, तो इसको लॉक ओपन कर लेते हैं और इसको आप ऐसे हिला सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पे आपको थ्री लॉकिंग सिस्टम देखने को मिलता है, जहाँ पे आप जो है इसको काफ़ी लंबा यहाँ पे कर सकते हैं। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे ये कितना लंबा हो जाता है। बाकी यार यहाँ पे लॉकिंग मैकेनिज्म काफ़ी ज़्यादा टाइट है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। यहाँ पे आपको जो है एक हैंडल देखने को मिलता है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये है इसका हैंडल। यहाँ से आप पकड़ के इसको आराम से ऐसे उठा सकते हैं। काफ़ी हल्का ट्राइपॉड है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है मुझे। कोडैक का यहाँ पे एक इन्होंने ये लगा करके दिया। के बाद तो गाइस यहाँ पे जो है ये आप हेड देख रहे हैं, ये एक फ्लूइड हेड ट्राइपॉड तो नहीं है, क्योंकि यार इस प्राइस पॉइंट में तो आपको फ्लूइड हेड ट्राइपॉड तो नहीं मिलेगा। बट ओवरऑल जो है ये जितना भी यहाँ पे है ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और सोलह सौ रुपये के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। यहाँ पे आपको जो है एक ग्रिप देखने को मिलता है जिस जिससे आप जो है इसको यहाँ से भी उठा सकते हैं। और बाकी यार यहाँ पे लेग्स तो आप देख ही सकते हैं, लेग्स में आपको जो है बॉल हेड देखने को मिल रहा है। ये आप देख सकते हैं लेग्स में जो है आपको बॉल हेड देखने को मिल रहा है, जहाँ पे आप जो है इसे आराम से एडजस्ट कर सकते हैं। एक बार आपको मैं रख के दिखाता हूँ, ये आप देख सकते हैं बॉल हेड है। तो ये जो है कोई भी सरफेस पे आप यहाँ पे रख करके जो है आराम से फोटोग्राफी, टाइम लैप्स और या फिर मेरे जैसा वीडियो वगैरह निकाल सकते हैं। ये आप देख सकते हैं पैनिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, क्योंकि मैं जो है यहाँ पे काफ़ी दिनों बाद एक प्रॉपर ट्राइपॉड यूज़ कर रहा हूँ, जहाँ पे जो है ये जो है एक काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्शन वाला ट्राइपॉड है। तो ये जो है पैनिंग आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है मेरे हिसाब से, इस प्राइस पॉइंट में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और टिल्ट भी बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है यार, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है। हालांकि दोस्तों ये एक फ्लूइड हेड ट्राइपॉड नहीं है, फिर भी यहाँ पे इतना ज़्यादा स्मूथ है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा है कि यार यहाँ पे प्लास्टिक के मटेरियल्स दिए गए हैं, इसलिए यहाँ पे यार थोड़ा सा जो है फ्रिक्शन है इसके स्लाइडिंग और टिल्टिंग एंड पैनिंग में, बट अगर आप जो है इसे यूज़ करते हैं तो यूज़ करते करते जो है वो भी यहाँ पे स्मूथ हो जाएंगे। ओवरऑल जो है ट्राइपॉड काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, एल्यूमिनियम का बना हुआ है ऐसा लग रहा है मुझे। बाकी यार यहाँ पे जो हैंडल है ये प्लास्टिक का है, ये जो है यहाँ पे ये जो हैंडल है ये भी यहाँ पे प्लास्टिक का है। और यहाँ पे जो ट्राइपॉड का हेड है ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये भी यहाँ पे जो है ये प्लेट भी यहाँ पे जो है प्लास्टिक का बना हुआ है। जल्दी से इस प्लेट को यहाँ पे देख सकते हैं, आप निकाल सकते हैं इस प्लेट को। इसको कहते हैं क्विक रिलीज प्लेट। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है मैंने इस प्लेट को निकाल लिया है। ये जो है क्विक रिलीज प्लेट है, यहाँ पे आप जो है Camera लगा सकते हैं और इसको जो है आप जल्दी से रिलीज़ कर सकते हैं ट्राइपॉड से। और यार काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ट्राइपॉड है। यहाँ पे आपको जो है एक लिक्विड जो है देखने को मिलता है, जिससे आपको जो है पता चलेगा कि ये ट्राइपॉड स्ट्रेट है या नहीं। और ओवरऑल जो है यहाँ पे जो लॉक है ये भी यहाँ पे प्लास्टिक का बना हुआ है। सारे लॉक्स जो है यहाँ पे प्लास्टिक के बने हुए हैं। यहाँ पे आप जो है वर्टिकली शूट भी कर सकते हैं, जैसे कि आपने इस नॉब को यहाँ पे घुमाया, नॉब को घुमाने के बाद जो है आप सिंपली इस प्लेट को यहाँ पे ऊपर करके जो है वर्टिकली शूट कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो है यहाँ पे ऐसे आप वर्टिकली Camera को रख करके या फिर Phone को रख करके शूट कर सकते हैं। तो ये जो चीज़ है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। ओवरऑल सोलह सौ रुपये के हिसाब से काफ़ी तगड़ा ट्राइपॉड लगा है मुझे। और इस पे जो है आप आराम से डीएसएलआर वगैरह रख सकते हैं। मैं जो है इसमें अपना कैनन 200D रखने वाला हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि मुझे ऐसे और एक प्लेट ख़रीदना पड़ेगा, इसको कहते हैं क्विक रिलीज प्लेट, क्योंकि यार यहाँ पे जो है मैं अपना Phone भी इस पर लगाऊंगा। तो ओवरऑल था ये वीडियो इसके अनबॉक्सिंग का और मेरे ट्राइपॉड स्टोरी का। तो ओवरऑल ये था video. Thank you so much यार, इतना आगे तक हम आ चुके हैं 8000 Subscribers तक, आगे भी जाएंगे और काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूँगा। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।